सीडीएस के एग्ज़ाम में सबसे इंपॉर्टेंट इंग्लिश होता है, लेकिन उसके साथ साथ आपको जीएस में काफ़ी अच्छा स्कोर करना पड़ता है। इसका ये मतलब नहीं है आपको जीएस में टॉप करना है। अगर जिसने टेक्निक समझ ली उसका एग्ज़ाम आराम से क्लियर हो जाएगा। मैं आपको आगे बताऊंगा कि कितने क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे जिससे कि आपको नेगेटिव हटा के आपके मार्क्स सही सही बने। तो जैसे कि आप इंग्लिश का पेपर अटेम्प्ट करते हैं, उसके बाद आपको टाइम गैप मिलता है। उस टाइम गैप में आपको किसी से बात नहीं करनी है, बढ़िया पानी वानी पीजिए, नाश्ता करिए। उस टाइम पे कुछ फ्रूट केक मैं खाता था उस टाइम पे, ब्रिटानिया का <laughs> वो खा सकते हैं आप। और अपने साथ वॉच ज़रूर लेके जाना, पानी की बोतल लेके जाना। और मैं अपने साथ टॉफ़ी ले जाता था, ये चोकोलिवे वाली, क्योंकि उससे क्या होता है कि हमारे दिमाग को एक तो ग्लूकोज़ मिलता है और हमारा दिमाग मन लगे रहता है उसमें, कहीं भटकता नहीं है। तो उसके साथ साथ अब मैं आपको बताता हूँ कितने आपके क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं। आपको जैसे आप प्रैक्टिस कर रहे हैं रेगुलरली दिशा से, तो आपको एक चीज़ तो समझ में आ गई होगी कि आपका एजुकेटेड गेस बन रहा होगा। आप किसी भी ये नहीं कि ए बी सी डी में सिर्फ आपको दो क्वेश्चन एटलीस्ट आप एलिमिनेट कर पा रहे होंगे, ये नहीं कि मतलब चारों चारों नहीं आ रहे हैं, इतना आपको आ रहा होगा। तो मैं आपको बताता हूँ कि पचास परसेंट फिफ्टी फिफ्टी वाले क्वेश्चन को कितने आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। आपको पता होगा कि आपको एटलीस्ट ट्वेंटी परसेंट मार्क्स लाने होते हैं। ट्वेंटी परसेंट अगर आपको लाने हैं तो अगर आप पच्चीस क्वेश्चन करेक्ट करते हैं without any hinge of doubt तो आप ट्वेंटी पॉइंट एटी टू मार्क्स लेंगे। अगर आप तीस क्वेश्चंस अटेम्प्ट करते हैं बिना नेगेटिव के तो आपको पच्चीस मार्क्स मिलेंगे। Thirty five questions twenty nine point one five marks, forty questions thirty three marks. ये तो हो गए आपको कितने करेक्ट करने पे मिलते हैं। अब आपको नेगेटिव करने पे कितने मिलते हैं। चार क्वेश्चन अगर आप गलत करते हैं तो आपके वन पॉइंट वन ज़ीरो मार्क्स घटते हैं, क्योंकि एक सही मार्क्स में ज़ीरो पॉइंट एट थ्री मिलता है और एक नेगेटिव करने पे एक क्वेश्चन का ज़ीरो पॉइंट टू सेवन माइनस होता है। तो आठ अगर आप गलत करते हैं question, eight questions if you mark wrong, you, your two point two one marks will be deducted from your main score. दस क्वेश्चन गलत होते हैं तो टू पॉइंट सेवन सेवन, पंद्रह क्वेश्चन गलत होते हैं फोर पॉइंट वन फाइव फाइव, इतने आपके डिडक्ट हो सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि शॉर्ट शॉर्ट अगर आपको बीस मार्क्स चाहिए तो आप कितने हद तक का अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगर आपको पता है कि इंग्लिश का पेपर ठीक ठाक गया है और जीएस में आपको स्कोर बढ़ाना है तो आपको ज़्यादा ज़्यादा अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। लेकिन अगर इंग्लिश का पेपर ही टफ आया है तो आपको एकदम करेक्ट पच्चीस करने चाहिए, जो आप श्योर हो पच्चीस के। पच्चीस के बाद अगर आपको और आते हैं तो वेल एंड गुड, लेकिन आप अगर आपको करेक्ट पच्चीस आते हैं उसके अलावा एक भी एक्स्ट्रा नहीं आता तो मत करिए, मेरे हिसाब से इतना ही करना चाहिए।
जैसे कि आपको देखना चाहिए टफ है कि ईजी है पहले, है ना। तीस क्वेश्चन अगर आप अटेम्प्ट करते हैं, thirty question, if you if you are attempting total thirty questions, twenty six minimum twenty six should be correct, और बाकी के बचे चार आप फिफ्टी फिफ्टी वाले अटेम्प्ट करिए, समझ रहे हैं। अगर आप थर्टी फाइव अटेम्प्ट कर रहे हैं तो at least twenty seven questions correct होने चाहिए, आप लिख लीजिए कागज़ में, और आठ क्वेश्चंस आप डाउटफुल वाले अटेम्प्ट कर सकते हैं। ऐसे ही अगर आप फोर्टी क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर रहे हैं टोटल, तो ट्वेंटी नाइन क्वेश्चंस तो सही होने ही चाहिए, है ना, twenty point eight three marks लेने के लिए। उसके अलावा ग्यारह क्वेश्चंस आप डाउट वाले ट्वेंटी फिफ्टी फिफ्टी परसेंट वाले अटेम्प्ट कर सकते हैं। अगर आप पचास टोटल अटेम्प्ट कर रहे हैं तो थर्टी थर्टी वन क्वेश्चन उसमें एटलीस्ट सही होने चाहिए और नाइनटीन क्वेश्चन आप अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो आप देख रहे होंगे जैसे जैसे आप ज़्यादा क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं वैसे वैसे आपको उतने ज़्यादा ही एक्स्ट्रा डाउटफुल क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का मौका मिल रहा है। तो मैंने लाइफ में आज तक का पचास क्वेश्चन कभी अटेम्प्ट नहीं करे, टू बी वेरी ऑनेस्ट। ये मैंने आपको बस डेटा निकाल के आपको बता रखा है कि इतने कर सकते हैं। मैं करता था ज़्यादा से ज़्यादा पैंतीस चालीस क्वेश्चंस, और उसमें सिर्फ पहले तो शॉर्ट शॉर्ट वाले पच्चीस से तीस, उसके अलावा दस क्वेश्चन ऐसे जिसमें डाउट हो, क्योंकि जीएस में आता ही इतना है यार, आप कितना भी पढ़ लो आपका एग्जाम इंग्लिश से ही निकलता है। अभी भी टाइम है, इंग्लिश को डेली दो घंटे प्रीवियस क्वेश्चन पेपर लगाओ, उसके बाद जीएस में जो पढ़ रहे हो उसको एमसीक्यू लगाओ दिशा से, उससे आपका एजुकेटेड गेस बढ़ेगा। उसके अलावा डेली रिवाइज करो, ठीक है, ये चीज़ आपको करनी है। और अगर आप न्यूज़पेपर अभी पढ़ रहे हैं तो पढ़ते रहिए उसको लास्ट दिन तक का, आपको इंग्लिश में बहुत हेल्प मिलेगी। मेन स्कोर इंग्लिश में है, जीएस में आपको बस ट्वेंटी मार्क्स एटलीस्ट लाने हैं, twenty marks twenty five question sure short attempt करने से आएंगे, बस इतना समझ लीजिए। और मैं तो ऐसा करता था कि बढ़िया बैठे रहता था, लास्ट के आधे घंटे में मैं एमसीक्यू भरता था जीएस में। इंग्लिश में तो तुरंत भरता था, टाइम नहीं बचता है। जीएस में आप आराम से आप तीन चार दस बार पढ़ लेंगे, हर क्वेश्चन को इतना सोच समझ के अटेम्प्ट करिए कि मतलब फूक फूक के चलना है कहते हैं ना वैसे। तो पूरा टाइम लीजिए अपना, कोई जल्दीबाजी नहीं है। दो घंटे मिलते हैं, उसमें से डेढ़ घंटे आप दिमाग लगाइए कि इसका आंसर ये है कि ये है, शॉर्ट शॉर्ट लिख लीजिए इतने कर रहे हैं। उसके बाद आप एमसीक्यू मार्क करिए टाइम लेके अच्छे से कि ए का सी है तो आराम से सी के पास जाके भरना है, क्योंकि इसमें बहुत गलती थी बबल करने में, ऊपर नीचे अगर हो गया तो पूरा सीरीज आपका ख़राब हो जाता है, इसीलिए बहुत सोच के करना है। और फिफ्टी फिफ्टी परसेंट वाले क्वेश्चन छोड़ के मत आइएगा, मैं आपको पहले भी बहुत बोल बोल चुका हूँ, आप बाद में क्योंकि फिर सोचेंगे कि अटेम्प्ट कर लिया होता, क्योंकि अगर आप एनालिसिस करेंगे तो आप हमेशा फ़ायदे में ही रहेंगे फिफ्टी फिफ्टी वाले अटेम्प्ट करने में, क्योंकि इतने भी आप इतना टाइम से अगर पढ़ रहे हैं तो आपको पता होगा कि इसका आंसर ये तो नहीं हो सकता, इसीलिए अटेम्प्ट करिए, नेगेटिव में नहीं जाएंगे आप। इसमें टाइम की कमी होती नहीं, मैंने आपको बोल रखा है। तो बहुत सोच समझ के आराम से अटेम्प्ट करना, और I hope कि ये एनालिसिस आपकी हेल्प आए, कुछ हेल्प कर पाए ये वीडियो आपकी। तो ऑल the very best, जय हिंद।